हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं बिल्कुल ठीक उम्मीद करती हूँ आप भी मज़े में होंगे। दोस्तों, आज मैं आपके लिए वेज नूडल्स की रेसिपी लेके आई हूँ। मैंने आपके लिए वेज मंचूरियन रेसिपी शेयर की थी, आपको अच्छी लगी। और वो बिना नूडल्स के दोस्तों इनकम्प्लीट है तो चलिए हम वेज नूडल्स भी बना लेते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
तो चलिए बनाना शुरू करते हैं वेज नूडल्स। दोस्तों, इसके लिए आपको नूडल्स चाहिए, आप किसी भी ब्रांड की नूडल्स ले सकते हैं। तो पहले इसे बॉईल करते हैं। तो नूडल्स उबालने के लिए आप उसे एकदम उबलते हुए पानी में डालें। अगर आप ठंडे पानी में डाल देंगी तो नूडल्स चिपक जाएँगी, अच्छी नहीं बनेंगी। बॉईल करने के लिए आप इसे उबलते पानी में ही डालें पहले। साथ ही दोस्तों, इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच तेल। आप तेल डाल दें और इसे उबलने दें। उबाल आने पर दोस्तों आंच को बिल्कुल मीडियम कर दें। आप बिल्कुल कम मत करें, ना ही तेज़ आंच पर पकाएं। आप मीडियम फ्लेम पर पाँच से सात मिनट तक नूडल्स को अच्छे से बॉईल करें। जैसे आपको लगे दोस्तों नूडल्स बॉईल हो गई, आप एक नूडल चख के देख सकती हैं। अगर हल्की सी कच्ची भी है तो आप गैस बंद कर दें, क्योंकि ओवर कुक हो जाएगी तो नूडल्स हमारी जो चाउमीन है बिल्कुल ख़राब बनेगी। आप इन्हें ठंडे पानी में निकाल दें। मैंने नूडल्स को इस तरीके से एक स्ट्रेनर में निकाल लिया और ऊपर से दोस्तों मैंने ठंडा पानी आप रनिंग टैप के नीचे रख सकती हैं। अभी बिल्कुल ठंडी हो गई हैं तो इसमें मैं ऑयल मल के रख दूंगी। आप इन्हें अभी बेशक अभी बना लें या दो घंटे बाद या चार घंटे बाद, ये चिपकेंगी नहीं। आप इस तरह से इन्हें ठंडा करके ऑयल मल कर रख दें। तो चलिए अब नूडल्स को हम कर देते हैं फ्राई। इसके लिए दोस्तों मुझे चाहिए होगी इस तरह से लंबी कटी सब्जियां। मैं प्याज ले रही हूँ, थोड़ी सी कैबेज है, कैप्सिकम है, कैरेट्स हैं। साथ में दोस्तों नमक और काली मिर्च तो चाहिए ही होगी, सोया सॉस भी चाहिए होगी, विनेगर भी यानी वाइट विनेगर। अगर आपके पास चिली सॉस है तो दोस्तों वो इस्तेमाल करें, नहीं तो आप इस तरह से टोमेटो केचप में थोड़ी सी रेड चिली मिक्स कर लें। देखिए दोस्तों मैंने टोमेटो केचप में रेड चिली पाउडर को मिक्स कर लिया है। साथ में दोस्तों जिंजर चाहिए होगा बारीक कटा, गार्लिक अगर आप खाते हैं नहीं तो अवॉइड करें। थोड़ा सा पनीर ये ऑप्शनल है, आपको अच्छा लगता है तो ऐड करें। दोस्तों पैन लें बड़ा सा, उसमें मैंने दोस्तों तीन से चार टीस्पून ऑयल ऐड किया है। अब इसमें ऐड कर रही हूँ मैं जिंजर गार्लिक बारीक कटा हुआ। साथ ही दोस्तों इसमें पनीर भी ऐड कर दें। तो अदरक, लहसुन और पनीर को आप दो मिनट तक तेज आंच पर इस तरह से सौते करें। ये दो मिनट में दोस्तों पक जाएगा। साथ ही हम इसमें ऐड कर देते हैं प्याज। प्याज दोस्तों हम पहले ऐड करेंगे और साथ में हम इसके गाजर भी ऐड करेंगे। मैं इसमें कैरेट्स भी ऐड कर देती हूँ। दोस्तों प्याज और गाजर को आप ऐसे तेज आंच पर भून लीजिए ताकि क्रंची भी रहे और थोड़े से सॉफ्ट भी हो जाएं, खाने में अच्छे लगेंगे। दोस्तों चाइनीज़ कुकिंग फुल फ्लेम पर होती है तो आप तेज आंच पर ही सब्जियों को सौते करें। देखिए प्याज अच्छे से थोड़े से सॉफ्ट हो गए, गाजर भी सॉफ्ट हो गई है, तो मैं इसमें कैप्सिकम और कैबेज ऐड कर रही हूँ, क्योंकि ये ज़्यादा गल जाएंगी तो अच्छी नहीं लगेंगी, इसलिए मैं इसे बाद में ऐड कर रही हूँ। आप इन्हें तेज़ आंच पर अच्छे से स्टर करें ताकि इनका क्रंच भी बना रहे और इनकी खुशबू भी आए और खाने में सॉफ्ट भी लगे और क्रंची भी। तो इन्हें तेज़ आंच पर आप एक मिनट से ज़्यादा ना भूनें।
तो देखिए, हमारी सब्ज़ियाँ बहुत अच्छे से सौते हो गई, कितना अच्छा कलर आया है, कलरफुल लग रही हैं। इन्हें दोस्तों आप तेज़ आंच पर ही सौते कीजिए। आप आँच को कम करेंगी तो सौगी हो जाएगी, सब्ज़ियाँ पानी छोड़ देंगी। अब इसमें मैं बॉयल्ड नूडल्स ऐड कर रही हूँ। आप इसमें सारी बॉयल्ड नूडल्स ऐड कर दें। नूडल्स दोस्तों मैंने ऐड कर दी हैं सारी और अब मैं इसकी सीजनिंग करूँगी। मैं नूडल्स के ऊपर ही दोस्तों सारी सीजनिंग डालूँगी, बाद में मिक्स करूँगी। आप चाहे तो सब्जियों में पहले सॉस वगैरह ऐड करके ऊपर से नूडल ऐड कर सकती हैं, लेकिन मैं इस तरीके से ऐड करूँगी, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। तो मैंने दो से तीन टीस्पून ऐड की है सोया सॉस, साथ में चिली सॉस हमने बनाई टोमेटो केचप के साथ, वो ऐड की है और साथ में सिरका ऐड कर रही हूँ। आप वाइट विनेगर अपनी पसंद से दोस्तों ऐड करें। मैंने तीन टीस्पून ऐड किया है, एक टीस्पून आप ऐड करें काली मिर्च का पाउडर। इसे हम अच्छे से अब मिक्स करेंगे और नमक भी ऐड करना होगा। दोस्तों नमक कम ऐड करें क्योंकि हमने सोया सॉस डाली है, टोमेटो केचप डाली है, उसमें पहले से ही बहुत नमक होता है। दोस्तों गैस को तेज रखें और नूडल्स को अच्छे से मिक्स करें सब्जियों के साथ और सॉस के साथ। तो देखिए दोस्तों नूडल्स को मैं अच्छे से तेज़ आंच पर भून रही हूँ। इन्हें मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसमें सभी मसाले, काली मिर्च, नमक और दोनों तरह की सॉस जो हमने ऐड की है अच्छे से मिक्स हो गई हैं। इनका कलर भी देखिए बहुत अच्छा है। तो गर्मा गर्म नूडल्स बनकर तैयार है दोस्तों। इसे तीन से चार मिनट भूनें और गर्मा गर्म सर्व करें। गर्मा गर्म नूडल्स तैयार है दोस्तों। आप चाहें तो पनीर ऐड कर सकती हैं, अवॉइड भी कर सकती हैं। दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी और आप इसे दोस्तों सर्व कर सकती हैं मंचूरियन के साथ भी। वेज मंचूरियन की रेसिपी भी दोस्तों आप मेरे चैनल पर देख सकती हैं। तो दोस्तों इस उम्मीद के साथ कि आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी और आप ज़रूर बनाएंगी, मैं चलती हूँ। अपना ख्याल रखिए दोस्तों, सेहतमंद रहें और मेरा चैनल Cook with Monika ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।